नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है किरण किचन चैनल में। तो दोस्तों, आज किरण किचन में क्या बनने वाला है, उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप सब कैसे हैं, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने अपने कामों में व्यस्त रहें दोस्तों। तो चलिए मैं यहाँ पे ली हूँ ओल। आप लोग पहचानते हैं दोस्तों कि ये क्या है, तो मैं यहाँ पे एक ओल ले ली हूँ। हमारे यहाँ इसे ओल बोला जाता है, आप लोग को यहाँ क्या बोला जाता है दोस्तों, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर बताना। तो मैं आज ओल के रेसिपी शेयर करने वाली हूँ दोस्तों। मैं यहाँ पे एक ओल ली हूँ, तो इसे हम काट लेंगे, दो भाग करेंगे इस ओल को काट कर दोस्तों। और वीडियो को पूरा वॉच करना दोस्तों, तभी आप लोग को समझ में आएगा इस ओल को रेसिपी। और वीडियो अच्छी लगेगी दोस्तों तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग के पास पहुंच जाए दोस्तों। तो मैं यहाँ पे ओल के काट ली हूँ चार पांच भाग में। अब इसे हम छील लेंगे। इस ओल को छील लिया जाएगा और छील करके मिलती हूँ दोस्तों आप लोगों से। इस ओल को रेसिपी बहुत बढ़िया लाजवाब मज़ेदार बनने वाला है। लो भाई, मैं यहाँ पे छिलका उतार दे रही हूँ इस ओल को दोस्तों। तो आप लोग तो बहुत बार ओल को रेसिपी बनाए होंगे, तो एक बार मेरे ट्रिक तरीके से बनाइएगा। तो मैं सारे ओल को यहाँ पे छील ली हूँ, देखिए आप लोग। अब इसे हम काट लेंगे, छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लिया जाएगा दोस्तों इस ओल को। तो सारे ओल को मैं काट लेती हूँ, तो आप लोगों से मिलती हूँ। देखिए इस शेप में मैं काटी हूँ, न ज़्यादा मोटा काटी हूँ न ज़्यादा पतला, इतना ही मैं टुकड़ा में काटी हूँ। तो मैं आप लोगों से बता दे रही हूँ दोस्तों कि इस ओल से मैं क्या बनाने जा रही हूँ। तो मैं सब्जी बनाने जा रही हूँ दोस्तों इस ओल से।
इस सब्ज़ी के आगे मटन चिकन भी फेल हो जाएगा। तो सारे ओल को मैं यहाँ पे काट ली हूँ और इस ओल को हम धो लेंगे रगड़ रगड़ के बहुत बढ़िया से। देखिए, यहाँ पे सारे ओल को मैं काट ली हूँ दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, इसे धोएँगे। तीन चार पानी इसे हम धो लेंगे। बहुत बढ़िया से रगड़ रगड़ के दोस्तों फ्रेश धो लेना है। और ये ताज़ा ओल है, बहुत बढ़िया लाजवाब इसका रेसिपी बनने वाला है। तो यहाँ पे इस ओल को मैं धो ली हूँ दोस्तों, देखिए आप लोग। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को पूरा देखना शुरू से अंत तक, ये ओल को सब्ज़ी किस तरीके से बनाया जाता है। तो मैं यहाँ पे दो टमाटर कट करके रखी हूँ और यहाँ पे तीन प्याज काट करके रखी हूँ लंबे लंबे पतले शेप में, और ये दो गांठ लहसुन कूट करके रखी हूँ दोस्तों। और ये थोड़ा सा इमली मैं भिगो करके रख दी थी तो फूल गया है यहाँ पे इमली फुला करके रखी थी। और ये तड़के के लिए है राई और कड़ी पत्ता दोस्तों, देखिए करी पत्ता है और राई है तड़के के लिए। तो यहाँ पे मैं कुकर को चढ़ा दी हूँ और कुकर गर्म हो गया है दोस्तों, तो इसमें तेल डाल दिया जाएगा। तो यहाँ पे तेल गरम हो गया है तो हमें तड़के डालेंगे। तो यहाँ पे सरसों राई चटक गया है दोस्तों और करी पत्ता भी जल गया है। तो जो मैं लंबे लंबे शेप में प्याज कट करके डली रखी थी वो डाला जाएगा और डाल करके मिला दिया जाएगा और हल्का सुनहरा कर दिया जाएगा भून करके प्याज को। और ये कुटा हुआ लहसुन डाला जाएगा। और ये लंबे शेप में मैं काट करके टमाटर को रखी थी, वो टमाटर डाल दिया जाएगा और डाल करके मिला दिया जाएगा। तो यहाँ पे हल्का फ्राई हो गया है टमाटर और प्याज। तो मैं यहाँ पे ली हूँ ये मिक्स मसाला है दोस्तों, और ये हल्दी पाउडर है, जीरा पाउडर एक चम्मच, आधा चम्मच पेपर पाउडर, और ये गरम मसाला है एक चम्मच, और ये है धनिया पाउडर दोस्तों एक चम्मच बड़े वाले चम्मच से। तो यहाँ पे ये सारे मसाला मैं तैयार कर ली हूँ। तो वो सारे मसाला को इसमें डाल दे रही हूँ और डाल करके मिला दे रही हूँ बहुत बढ़िया से दोस्तों। इसे भुने जाएगा इस मसाला को।
और स्वाद अनुसार मैं नमक डाल दे रही हूँ। स्वाद के अनुसार मैं इसमें नमक लगाई हूँ दोस्तों तो आप लोग अपना स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हो। और जो मैं यहाँ पे कूटा हुआ लहसुन का पानी रखी थी, वो पानी में डाली हूँ और डाल करके मिला दे रही हूँ दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे ये मेरा मसाला भुना गया है, बाव। और जो मैंने इमली भिगो करके रखी थी तो फूल गया था तो उसे निचोड़ करके मैं पल्प को निकाल ली हूँ। तो वो इमली को, रस को हम डालेंगे इस मसाला में और दो मिनट तक पकाएँगे इस इमली को, रस को। तो दो मिनट पक गया है, देखिए यहाँ पे। तो जो मैंने यहाँ पे ओल को धो करके रखी थी, उस ओल को हम डालेंगे इस कुकर में दोस्तों। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा कुकर में ओल के सब्ज़ी बनाने की रेसिपी। दोस्तों, आप लोग किस तरह बनाते हो ज़रूर एक बार कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना। वाह देखिए कितना बढ़िया मज़ेदार ओल की सब्ज़ियाँ यहाँ पे बन रही हैं। और हम ग्रेवी के अनुसार इसमें पानी डालेंगे, जितना ग्रेवी रखना चाहते हो दोस्तों उसी के अनुसार आप लोग ग्रेवी के अनुसार पानी डाल सकते हो। तो मैं पानी डाल दी हूँ और सीटी लगने का इंतज़ार है दोस्तों, ढक्कन लगा दे रही हूँ कुकर में। तो सीटी लगेगा, दो सीटी तो मैं आप लोगों से मिलती हूँ। और यहाँ पे मैं कच्चा नारियल पीस करके रखी थी मिक्सी में, बहुत महीन पीस ली हूँ। तो जो सीटी लगा है दोस्तों, यहाँ पे मेरा सब्ज़ी तैयार हो गया है। तो जो मैं यहाँ पे नारियल पीस करके रखी थी महीन तो नारियल को डाल करके बहुत बढ़िया से इस सब्ज़ी में मिला दिया जाएगा दोस्तों। तो देखिए बाव यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये मेरा सब्ज़ी बन करके तैयार हो गया है। बाव, कौन कहता है कि ई ढाबे की जैसी सब्ज़ी नहीं है दोस्तों। देखिए बाव, एकदम होटल की तरह मेरा यहाँ पे ओल की सब्ज़ी बन करके तैयार हो गया है दोस्तों। आप लोग यहाँ पे एक रोटी की जगह दो रोटी ज़्यादा आप लोग खा सकते हो दोस्तों। वाव तो चलिए मैं यहाँ पे सर्व करके दिखा दे रही हूँ। और यहाँ पे मैं हरी धनिया की पत्तियाँ कट करके रखी थी, वो मैं डाल दे रही हूँ। वाह देखिए कितना सुंदर यहाँ पे ये मेरा ओल की सब्ज़ी बन करके तैयार हो गया है दोस्तों। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना किरण किचन की तरीके से। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।